हेलो फ्रेंड्स, आज हम जानेंगे वेंटिलेटर कैसे यूज होता है और इसका सेटिंग क्या-क्या रहता है, ये सभी बातें हम डिटेल्स से जानेंगे। दोस्तों, आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर देना इसी तरह के मेडिकल रिलेटेड जानकारी पाने के लिए। बटन को प्रेस करके रखने से ये ऑन होगा। देखिए ऑन हो गया। वेंटिलेटर को कार्डियो लैब कंपनी के द्वारा बनाया जाता है। यह है इसका डिस्प्ले है, यहाँ से सब कुछ आपको शो होगा। यहाँ से आप इसका सब कुछ सेटिंग कर सकते हैं। अभी हम देख लेते हैं, यहाँ पे जो ई एक्स पी लिखा हुआ है उससे एयर बाहर निकलता है और दूसरा जो है उससे एयर आता है, इस पाइप से आता है। ये इसको ईटी ट्यूब में लगाना होता है। अभी हम जान लेते हैं इसका सेटिंग के बारे में। यहाँ पे जो मोड लिखा हुआ है उसको टच करने से सभी मोड आएगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं सबको सभी मोड आ गया है। आप जोन सा चाहें उसको दे सकते हैं यहाँ से। उसके बाद कंफर्म को दबाना होता है, ठीक है। उसके बाद फिर से सेटिंग आएगा। अभी हम जानेंगे अलार्म सेटिंग। यहाँ से आप अलार्म सेटिंग सब कुछ कर सकते हैं, कम ज़्यादा होने पे साउंड होने के लिए कर सकते हैं, ठीक है। अभी वेंटिलेटर को कैसे स्टार्ट किया जाता है मैं दिखाऊंगा। उसके बाद कंफर्म को दबाना, यहाँ पे आप सेटिंग करना है। उसके बाद फिर से कंफर्म को दबाना है। उसके बाद स्टार्ट वेंटिलेटर को दबाना है। देखिए वेंटिलेटर अभी स्टार्ट हो गया। यहाँ पे आप सब कुछ देख सकते हैं। ई सी we mode में है, मतलब वॉल्यूम कंट्रोल वेंटिलेशन इस मोड में है। उसके बाद आपको ऑफ करना है तो उसको प्रेस करके कंफर्म को दबा देना है, उसके बाद बंद हो जाएगा। और आप इसको चाहें तो मैनुअली भी कर सकते हैं। यहाँ पे जो है उसको घुमाने से वो ऊपर नीचे जाएगा, उसको प्रेस करने से उसको ओके हो जाएगा वो। हम देख लेते हैं इसका पीछे, इसका पीछे है कंप्रेशन का ऑन ऑफ का स्विच। यह है कंप्रेशन का स्विच है, इसको ऑन करने से कंप्रेशन ऑन होगा, ठीक है। अभी कंप्रेशन मशीन ऑन हो गया है। उस जो बटन है उसको प्रेस करके रखने से पाँच सेकंड रखने के बाद वो अपने आप ऑफ हो जाएगा, ठीक है। आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर देना इसी तरह के मेडिकल रिलेटेड जानकारी पाने के लिए।